हेलो एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है टैरो एंड ओरेकल स्पेस में। आज हम डिस्कस करेंगे हाई प्रिस्टेस का कार्ड। सबसे पहले देखिए इसका जो एलिमेंट है ये वाटर एलिमेंट है, इसका ज़ोडिएक साइन कैंसर है। येस नो के रीडिंग में ये येस का कार्ड है। अब देखो इसका जो नंबर टू है ये रिप्रेजेंट करता है बैलेंस, डुअलिटी को रिप्रेजेंट करता है। अब देखो पीछे देखो ये ब्लू कलर है, ये भी ब्लू कलर है ना, ये रिप्रेजेंट करता है इंट्यूशन पावर को, क्लैरिटी को, रिलैक्सेशन को रिप्रेजेंट करता है। ओके, अब देखो यहाँ दो पिलर है, एक ब्लैक कलर का है, एक व्हाइट कलर का है। ये रिप्रेजेंट करता है डे और नाइट को, फेमिनाइन एनर्जी को, मस्कुलाइन एनर्जी को, एक इंक एनर्जी को, एक यांग एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, अब देखो यहाँ बी लिखा है, बी मतलब ये स्ट्रेंथ का मतलब है और जे मतलब एस्टेब्लिशमेंट, मतलब ये स्ट्रेंथ और एस्टेब्लिशमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। ओके, अब देखो इसके कपड़े देखो, ये व्हाइट कलर के हैं, ये रिप्रेजेंट करते हैं इनोसेंस को, प्योरिटी को रिप्रेजेंट करते हैं। अब देखो इसके सर के ऊपर एक ताज है, एक फुल मून है, ये रिप्रेजेंट करता है कि इसके पास डिवाइन पावर है, डिवाइन ऑथोरिटी है। ओके, अब देखो इसके पीछे देखो अनार के फ्रूट्स हैं, ये रिप्रेजेंट करता है ग्रोथ, अबंडेंस, फर्टिलिटी को रिप्रेजेंट करता है। अब इसके हाथ में देखो टोरा लिखा है, ये रिप्रेजेंट करता है डिवाइन लॉ, डिवाइन नॉलेज, मतलब ये जो औरत है ना ये इसी हिसाब से काम करते हैं, जो डिवाइन का लॉ है ना उसी हिसाब से ये काम करते हैं। अब देखो इनके पैरों के तले ना एक आधा चांद बना है, ये क्रिसेंट मून बोलते हैं। ओके, ये हमारा मतलब ऐसे समझ लो इंट्यूशन को भी रिप्रेजेंट करता है और साथ ही साथ ना ये हमारे मस्कुलाइन एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, मस्कुलाइन सन को भी बोलते हैं हम लोग। ओके, अब देखो और कौन सा छूट गया, हाँ अब देखो ये क्रॉस है, ये रिप्रेजेंट करता है कि हमारा स्पिरिचुअल एनलाइटमेंट होना बहुत जरूरी है। अब देखो लास्ट इनका जो कपड़ा देखो लास्ट तक आते आते ना ये कैसे ऐसे पानी जैसे हो रहा है ना, रिवर जैसे हो रहा है, ये रिप्रेजेंट करता है इमोशन को। ओके, अब देखो ये कार्ड का जनरल इंटरप्रिटेशन क्या है। सबसे पहले देखो ये कार्ड ना इंट्यूशन का कार्ड है। जब भी ये कार्ड आएगा ना तो हम अपने क्लाइंट को बोल सकते हैं कि अपना इंट्यूशन का बात सुनो। अगर आपको डिसीजन लेने में तकलीफ हो रहा है या समझ में नहीं आ रहा है कि आगे क्या करना है, कैसे करना है, तो अपना इनर वॉइस सुनो, उसके ऊपर भरोसा रखो और आगे बढ़ो। ठीक है, यहाँ मतलब ऐसा समझ लो आपका इंट्यूशन ही आपको गाइड करेगा कि आपको आगे क्या करना है। लोगों का बात नहीं सुनना है, जो आपका मन बोल रहा है ना वही करो। ठीक है, साथ ही साथ हम ऐसे बोल सकते हैं कि आपके अंदर अभी मस्कुलाइन एनर्जी और फेमिनाइन एनर्जी का ना एक बैलेंस है। साथ ही साथ हम ऐसे बोल सकते हैं कि आपके पास ना बहुत ज़्यादा नॉलेज है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, तो उसको यूज़ करो और आगे बढ़ो। ओके, और एक चीज़ देखो, ये कार्ड जब भी आएगा ना तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि आप लोगों से बात छुपा रहे हो या फिर लोग आपसे बात छुपा रहे हैं। ठीक है, अगर आप ना मतलब लोगों से बात छुपा रहे हो तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि थोड़ा ओपन अप होने की ज़रूरत है आपको। अगर लोग आपसे बात छुपा रहे हैं ना तो बहुत जल्दी उनका सच आपके सामने आ जाएगा।
और एक चीज़ देखो, आप जो भी काम करोगे ना उसमें आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगा, ठीक है, ग्रोथ होगा, अबंडेंस होगा, सब कुछ होगा। लेकिन इसमें क्या होगा ना, आपको अपना एक्सपीरियंस, अपना इनर वॉइस, ठीक है, अपना इंट्यूशन पावर को यूज़ करके ही आगे बढ़ना है। अगर अपना दिल का बात इग्नोर करोगे ना तो आपको प्रॉब्लम हो सकता है आने वाले टाइम में। अब देखो, जब भी ये कार्ड ना मनी, करियर, बिजनेस में आएगा तब हम कैसे रीड कर सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट, आप अपने क्लाइंट को बोल सकते हो कि आने वाले टाइम में या प्रेजेंट में अभी आपको बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिलेगा, जिसके वजह से ना आपके सामने बहुत सारा अपॉर्चुनिटी आएगा और आपको चूज़ करना है कि कौन सा अपॉर्चुनिटी आपके लिए सबसे बेस्ट है, और वो आप कैसे चूज़ करोगे, अपना इंट्यूशन पावर के थ्रू चूज़ करोगे। ओके, दूसरा पॉइंट ये है कि हम ऐसे बोल सकते हैं कि वर्क प्लेस में ना थोड़ा सिक्रेसी मेंटेन करके रहो, हर चीज़ आपको बताना नहीं है लोगों को, ठीक है, हर चीज़ आपको, आपको लोगों के साथ शेयर नहीं करना है। अपना फाइनेंशियल स्टेटस के बारे में ना किसी को सब कुछ नहीं बताना है, थोड़ा बहुत बता दिए वो चलता है, लेकिन सब कुछ आपको नहीं बताना है, शेयर नहीं करना है। ओके, साथ ही साथ हम ऐसे बोल सकते हैं कि वर्क प्लेस में ना आप बहुत क्रिएटिविटी वे में काम कर रहे हो और यही आपके लिए अच्छा है। आप जितना क्रिएटिविटी वे में काम करोगे ना उतना ही आपको ग्रोथ, सक्सेस सब कुछ मिलेगा। और एक चीज़ देखो, अगर आपको डिसीजन लेने में प्रॉब्लम हो रहा है वर्क प्लेस में, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा अपॉर्चुनिटी लूँ या कौन सा प्रोजेक्ट लूँ, तो अपना इनर वॉइस का बात सुनो, इंट्यूशन का बात सुनो, वही आपको गाइड करेगा कि आगे हमें क्या करना है। अब देखो, जब भी ये कार्ड ना हेल्थ के रीडिंग में आएगा तो सबसे पहले हम ऐसे बोल सकते हैं कि आपका बॉडी या फिर आपका माइंड कुछ ना कुछ आपको सिग्नल भेजता रहेगा। जैसे पेन होता है ना तो उसको इग्नोर नहीं करना, अपना बॉडी का ना वॉइस सुनना, वही आपको गाइड करेंगे कि कहाँ दिक्कत हो रहा है, क्या प्रॉब्लम हो रहा है। तो उसी हिसाब से ना मतलब देखो आपको सिम्टम्स के बारे में पता चलेगा और आप सही ट्रीटमेंट आपको मिल पाएगा। मतलब मेरा बोलने का ये मतलब है कि हर किसी का बॉडी ना कुछ ना कुछ मैसेज भेजता है, तो उसको हमें सुनना पड़ेगा। ओके, साथ ही साथ हम ऐसे बोल सकते हैं कि हार्मोनल चेंज हो सकता है आपके बॉडी में, फर्टिलिटी होने का बहुत ज़्यादा चांसेस हो सकता है, मतलब प्रेगनेंसी होने का। अब देखो, जब भी ये कार्ड ना स्पिरिचुअलिटी में आएगा तब हम कैसे रीड करेंगे। सबसे पहला पॉइंट, आप अपने क्लाइंट को बोल सकते हो कि अपना इंट्यूशन का बात सुनो, अपना इनर वॉइस का सुनो, यही आपको मतलब भगवान से, ईश्वर से कनेक्ट होने में मदद करेगा। साथ ही साथ हम ऐसे बोल सकते हैं कि अभी आपका साइकिक पावर बहुत ज़्यादा डेवलप हो रहा है, आपका इंट्यूशन पावर बहुत ज़्यादा डेवलप हो रहा है, आप कहीं ना कहीं डिवाइन लॉ से कनेक्ट हो रहे हो, अपने हायर सेल्फ से कनेक्ट हो रहे हो। ओके, अब देखो, जब भी ये कार्ड लव रीडिंग में आएगा तब हम कैसे रीड करेंगे। सबसे पहला पॉइंट, आप अपने क्लाइंट को बोल सकते हो कि आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा ऑनेस्टी है, ट्रांसपेरेंसी है, साथ ही साथ आप दोनों का रिलेशनशिप ना बहुत ज़्यादा पैशनेट है, आप दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हो। अगर रिलेशनशिप में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रहा है ना तो ऐसा हो सकता है दोनों में से एक पार्टनर ना ज़्यादा ओपन अप नहीं हो रहा है और दोनों में से एक पार्टनर बहुत ज़्यादा ओपन अप हो जा रहा है। तो जो पार्टनर ज़्यादा ओपन अप हो रहा है ना तो उसको सामने वालों को ऐसा एक एनवायरनमेंट बना कर देना होगा कि वो इंसान खुलकर बोल सके। साथ ही साथ हम ऐसे बोल सकते हैं कि आपके जो पार्टनर रहेंगे ना बहुत ज़्यादा सुंदर दिखते रहेंगे, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव रहेंगे। मतलब कोई कोई क्वेश्चन पूछता है ना कि मेरा पार्टनर कैसे रहेंगे, ठीक है, जब भी क्लाइंट आता है कि मेरा फ्यूचर पार्टनर या फ्यूचर स्पाउस कैसा रहेगा, तो अगर ये कार्ड आ जाएगा ना तो आप अपने क्लाइंट को बोल सकते हो कि आपके जो पार्टनर हैं बहुत ज़्यादा हॉट रहेंगे, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव रहेंगे, उनके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज रहेगा और वो इमोशनली बहुत ज़्यादा स्टेबल रहेंगे। ओके, अब देखो जब भी ये कार्ड ना मतलब नेगेटिव कार्ड के साथ आ जाएगा तो आप ऐसे बोल सकते हो कि आप या फिर आपके पार्टनर दोनों एक दूसरे से बात छुपाते रहोगे, दोनों एक दूसरे से ना खुलकर बात शेयर नहीं कर पाते रहोगे। अब देखो जब भी ये कार्ड ना सिंगल्स के रीडिंग में आएगा तो सबसे पहला पॉइंट हम अपने क्लाइंट को बोल सकते हैं कि अभी रिलेशनशिप के ऊपर आपको फोकस नहीं करना है। अभी सबसे पहला मेन काम यही है कि आपको अपने ऊपर ध्यान देना है, अपने आप को कैसे निखारना है। मतलब निखारना मतलब सुंदरता को मैं नहीं बोल रही हूँ, मतलब मेंटली, स्पिरिचुअली, फिजिकली, इमोशनली कैसे अपने आप को स्ट्रांग बनाना है ना, उसी के ऊपर आप फोकस करो। अब देखो जब भी ये कार्ड ना रिवर्स में आएगा तब हम कैसे रीड करेंगे। सबसे पहला पॉइंट आप अपने क्लाइंट को बोल सकते हो कि आप बहुत ज़्यादा सेल्फ डाउट कर रहे हो अपने ऊपर, अपना इंट्यूशन का बात नहीं सुन पा रहे हो, समझ नहीं पा रहे हो, ठीक है, रियलिटी जो है ना उसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हो, बहुत ज़्यादा आपका ना फिकल माइंड हो जा रहा है, बार बार मूड स्विंग हो रहा है, बहुत ज़्यादा गॉसिप कर रहे हो आप, पेशेंस नहीं रख पा रहे हो, बात अपना ठीक से बोल नहीं पा रहे हो, मतलब कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हो, इमोशनली बहुत ज़्यादा इंस्टेबल फील कर रहे हो और मतलब ऐसा लग रहा है कि आपको ऐसा फील हो रहा है कि आपको कोई ना कोई धोखा दे रहा है या फिर आप किसी को धोखा दे रहे हो। अगर आप किसी को भी ये कार्ड रिलेटेड कुछ भी डाउट है ना तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। अगर वीडियो अच्छा लगा ना तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अपना ख्याल।